बोपाल में एक चद्दर चोर पती की पोल उसकी ही पत्नी ने खोल दी पत्नी ने न सिर्फ इस चोर पती को सलाखों के पीछे पहुचा दिया बलकि चोरी का सामान भी जब्त करा दिया दरसल भोपाल के गांजी नगर इलाके में रहने वाले मुहमद अर्शद एक नामी नहीं अर्शद होटलों से भी साबू और श्राबू चुला लादा था घर की सफाई की दुरान जब उनकी नई नवेली पत्नी को पती की चोरी की इन हर्गतों का पता चला तो उसने रेर्वे में ऑनलाइन शुकायत कर दी आर्पीएफ ने लोकल पुलिस के साथ घर इंजीनियर की पोस्ट पर जॉब करते हैं और अभी मैं भुपाल 202 दाता कॉलाणी एरपोर्ट रोट पे रहती हूं मैं ईद की सफाई के लिए मैं अपने घर को साफ कर रही थी और मेरे कमरे में संदूख था जिसमें हमेशा तारा लागा रहता था जो मेरे शोहर बाहर ग करके मैं रख देती हूं जब मैंने सारे कपड़े बाहर निकाले तो उसकी नीचे की तरफ मुझे रेडवे की बहुत सारे चाद्रे तकरीबं 30-40 मुझे नहां पर तॉलिये उनके छे कंबल मुझे महां पर नजर आए जो कि मेरे लिए अन्डाइजेस्टिबल था कि यह सब चीज़ें क्या है और इसी वजह से मैंने अपने जैसे मेरे श्राहर गर पर आए तो इसारी चीज़ष ब्रधान देश और तुम्हें इस मामले में बोलने की जुरत नहीं है दूसरी बात यह कि जैसा मैं कऊ तुम्हें वैसा ही करना है जैसा मैं कहूंगा वैसा ही तो मैं चलना पड़ेगा तो मुझे मुझे ही स्थोड़ी सी डाइजिस्टिबल नहीं लगी इसलिए मैंने रेलवे पे पून किया और रेलवे को का कि काई दिया अपनी संपत्ती वापिस ले लीजिए यह मेरे घर पे रखी हुए क्योंकि मेरे खांदान में मेरे घर में यह सब चीज़े नहीं होती है आप सर्विस किसी जगह से ले रहे हैं तो ठीक है सर्विस के लिए लेकिन चोरी करना मेरी समझ सा गलत है मैंने रेलवे पे इस चीज़ के मारना मुझे चपड़ी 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 के लिए मारना मुझे समझ नहीं आया कि यह सब चीज़े क्या है और मेरे क्या गलत किया मुझे समझ नहीं आरा मैं तो रेलवे जो रेलवे की चीज़े मैं रेलवे कोई वापिस कर रही इसमें मुझे नहीं रखता कि मेरी कोई गलती है